करोडों श्रद्धालू गंगास्नान के लिए पहुंचते हैं राज्य सरकार हरकी पौडी को श्रद्धालू के लिए और सुविधा जनक और सुगम बनाने की योर काम कर रही है बुधवार को हुई कैबिनेट बैचक पे काशी विशुनात कॉरिडोर और महाकाल कॉरिडोर की तर्च पर हरकी पौडी के विस्तारी करण और संदरी करण की योजना पर मोहर लगी है मुख्य मंत्री पुश्कर सिंग धामी ने कहा है कि हरकी पौडी को श्रद्धालू के लिए सुगम और बहतर बनाने का काम अब जल शुरू हो जाएगा हरकी पौडी पर कॉरिडोर बनाया जाएगा धामी कैबिनेट में ये एहम फैसला लिया गया कि मा गंगा का तर्थ हरिगवार यहाभी जो है हमारा मैं कहूंगी बिश्वयापी इस्तान है इसका भी एक कोरिडोर बनना चीए उसके लिए हम लोगों ने कल कैबिनेट से इसको प्रस्वाव फारिद किया है कि निकट भूश से में हम तो उसी तरज पर गंगा जी का ये ये धर्म नगरी और मैं तो माया नगरी हरिद्वार की उसी तरज पर बिख्सीत हो उसके लिए हम लोग आगे प्रियास करेंगे किशोर रावत संबादाता हमारे साथ सीधे लाइफ कनेक्ट हो गए है अब तक जादा जानकारिया पहुचाएंगे किशोर आपके पास आएंगे किस तरीके से हर्की पॉड़ी का नवीनी करण होगा वहाँ पर कॉरिजोर बनाया जाएगा किशोर देखे हर्दवार की हर्क पैड़ी ना सिर्फ उत्राखन बलकि देश विदेश में इसकी विक्यात है परिसिद है अब ऐसे में इसका सौंधरी करण इसको क्योंकि यहाँ पे अकसर श्रधालूं की भारी संक्या रहती है हर्दवार में कभी भी किसी भी समय चले जाओ यहार उसको काशी विश्वनात और महाकाल कॉडिडोर जिस तरीके से डवलप किया गया है उसी तरज पर यहाँ पे डवलप करने का प्लान सरकार बना रही है सरकार ने इसके लिए खाका भी त्यार कर लिया अगर अधिकारियों को काशी विश्वनात और महाकाल जो कॉडिडोर ह उसमें वहाँ भेजा गया था वहाँ किस तरीके से वहाँ पर सौंदरी करण, किस तरीके से विस्तारी करण और किस तरीके से वहाँ पर रहने के लिए, सनान करने के लिए जगा चाहिए उस तरह के से पूरा एक खाका त्यार करने और जल्द ही यहाँ पर हरकी पैडी में ये सौंदरी करण जल्द ही शुरू किया जाएगा जल्द ही हरकी पैडी में सौंदरी करण और नवीनी करण का काम शुरू हो जाएगा आप बने रही है हमारे साथ आपके पास वापस लाचूंगी एपरेल के अंतिम हफते से चारधाम यात्रा की शुरवात होने जा रही है इसको लेकर शासन प्रशासन भी तैयारियों में जुट गया है खुद मुखे मंतरी धामी कल यात्रा को लेकर हुई तयारियों पर अधिकारियों संग बैठक करने जा रही है CM ने बताया है कि फिछले साल की तरह इस बार भी चारधाम यात्रा में रिकार्ड तोड फीर चुटने की उमीद है और उसको लेकर तयारिया की जा रही है एपरिल के आकरी हफते से ये यात्रा शुरू होने जा रही है और तैयारियों को लेकर मुखे मंत्री कल एहम बैठक करने जा रही है और बहुत सारे काम किसली बार और जो लोगों के सुझाओ थे या हमें लगता है कि और अच्छे हो सकते हैं हम कोशिश करेंगे कि उन सभी पर इस बार काम हो और जो कुछ काम हमें और करने के आउसकता थी इस यात्रा में हम करें और सभी आने वाले लोगों के लिए यात्रा अच्छी हो सभी लोग अपनी यात्रा अच्छे तरीपे से आकर उनके किसी परिशानी का सामना नकलना करे और इसलिए वर से बड़ी संख्या में यात्रेओं की संख्या यहां जोदी है और किशोर हमारे साथ लगातार बने हुए है किशोर अपरिल के अंतिम हफ्ते में यात्रा अब शुरू हो जाएगी इस बार यात्रा को सुगम बनाने के लिए किस तरीके की विवस्ताएं होंगी सीम धामी की भी कल बैचक होने जा रही है बिलकुल सची वाले में कल एक बड़ी बैठक होने जा रही है जो चारधाम यात्रा से जुड़ी है और चारधाम यात्रा में किस तरीके से तैयारिया होनी चाहिए किस तरीके से प्रशाशन को तैयारी करनी चाहिए क्योंकि पिशली बार भी करीबन 46 लाग से ज़्यादा यात्री पहुंचे थे और अब ऐसे में क्योंकि इस बार एक महीना पहले आगर बात करें तो डेट आई है फिलाल तो बदिनाजी की डेट 27 अपरेल की है और 18 तारिक को जो शिवरातिय उस दिन केदावनाजी की डेट ड भी जा गया था और वहां पर तमाम तैयारियों का जाइजा भी लिया था इसको लेकर कल मंत्री एक बड़ी बैठा करने वाले है जिसमें सभी विभाग जो चारधाम यात्रा से जुड़े विभाग है वो सभी वहां पर मौझूत रहेंगे किस थरीके से यात्रियों को जो भुजूर्ग है या फिर जिनका स्वास ठीक नहीं है या फिर आफ्टर कोविट के वाद जो तीजे सामने आई है तो ऐसे में सभी यात्रियों की सुरक्षा की जाए उसको लेकर सभी तैयारियां कल सची वाले में बैठा कोगी इसको लेकर टेके कि शोर आपके बास वा तंग